अंडमन सागर से उठा चक्रवाती तुफान दाना 23 अक्टूबर तक बंगाल की खाड़ी पहुँच जाएगा और 24 अक्टूबर को ये उडिसा पश्यम बंगाल के तट से टक्राएगा मौसर में भाग ने साइक्लोन के लैंड़ फॉर की जानकारी नहीं दी है अनुमान है कि ये पूरी से टक्रा सकता है तुफान का दाना नाम सौधी अरब ने दिया है दाना का मतलब उदारता होता है मौसर में भाग के अधिकारियों ने बताया कि 23 अक्टूबर से उडिसा पश्यम बंगाल के तटो पर हवा के रफतार 60 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुचने का नुमान है जो 24 अक्टूबर की राज से 25 अक्टूबर की सुभा तक बढ़ कर 120 किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएगी आयमजी के अनुसार तुफान के टक्रानी से एक दिन पहले यानि 13 अक्टूबर को ही भावी बाविश भी हो जाएगी उडिसा बंगाल के तटिये इलाकों में कुछ स्थानों पर 24 अक्टूबर को 20 सेमी बाविश हो सकती है कुछ स्थानों पर 30 सेमी बाविश यानि की 11 इन से जादा बाविश भी हो सकती है